Welcome to Spark Today News present Spark talent show. मैं पारुल डाभी आप सभी दर्शकों का हार्दिक स्वागत करती हूँ। आइए आज एक टैलेंटेड टैलेंट से आपको मिलवाती आपके बारे में हमारे दर्शकों को बता देंगे?
Yes sure. First of all मेरे interview के पहले मैं चाहता हूँ कि मैं आपका धन्यवाद करूँ। I would like to thank to you Pari ma'am specially and full team of Spark Today news channel जिन्होंने मुझे आमंत्रित किया कि मैं यहाँ पे आऊँ और अपना interview दूँ। और आप एक बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, बहुत अच्छा इनिशिएटिव है ये स्पार्क टुडे न्यूज़ की पूरी टीम के द्वारा, जो उभरते हुए टैलेंट और हम जैसे कोरियोग्राफर्स को बढ़ावा देते हैं। So thanks a lot once again. And yes, myself Abhishek Khaniya, I am a dancer and choreographer. I am a founder of Love To Dance Studio. Vadodara में Love To Dance Studio करके मेरा डांस एकेडमी है। That's it.
Okay अच्छा, जैसे कि अभिषेक, हमने आपके बारे में तो सब कुछ जाना ही है, वो हम बात करते ही रहेंगे आपके साथ। तो सबसे पहले हम जानना चाहेंगे कि डांस की शुरुआत आपने कब से की और कहाँ से की?
यस, सो डांस की स्टार्टिंग की हम बात करें, सो डांस एक्चुअली मैं बड़ौदा में पढ़ाई करने के लिए आया। डांस की स्टार्टिंग वडोदरा शहर से ही हुई। मैं कॉलेज के लिए आया था पढ़ने के लिए।
ओके।
एंड then फिर पढ़ाई कर रहा था, इंटरेस्ट नहीं आ रहा था पढ़ाई में, तो मैंने सोचा कि कुछ एक्टिविटी करते हैं, कुछ ट्राई करते हैं। तो आई I know मुझे अभी भी थोड़ा याद है कि मैं जब इलेवेंथ स्टैंडर्ड में था तब मेरे मामा के घर पे था और वहाँ पे डी आई डी चल रहा था और राघव जुयाल सर थे।
हम्म। हम्म।
सो उनका स्लो मोशन देख के मैं अपने रूम में जाके मैं वहाँ पे स्लो मोशन करता था। तब मुझे डांस का इतना शौक नहीं था, पर एक इंटरेस्ट होता है ना, चलो ट्राई करते हैं, ये बंदा ऐसे कर रहा है तो हम कैसे करें।
होता है, हाँ। जी।
एंड then फिर मुझे ऐसा रियलाइज़ हुआ कि चलो डांस क्लास ज्वाइन करता हूँ। एंड then फिर मैंने 2015 में डांस क्लास ज्वाइन किया।
ओके।
एंड then फिर तो डांस ने एंट्री ले ली मेरी लाइफ में।
आगे
सो अभी भी चल ही रहा है।
चल ही रहा है और काफ़ी सारे बच्चों के आप इंस्पिरेंस बन के आए हैं आगे, और जिस तरीके से आप वर्क कर रहे हैं, जितने आपके फ़ैन हो गए सब बच्चे, और हमने देखा है कि बहुत बड़ा आपका क्रू है, बच्चों के साथ आपकी बहुत अच्छे लगाव बने हुए हैं।
Yes
तो जैसे हमने अ, हमारे शो में भी देखा था कि बच्चे चिल्ला रहे थे अभिषेक सर, अभिषेक सर, तो सभी पूछ रहे थे कौन है अभिषेक सर, और आपके बच्चे भी इतने टैलेंटेड हैं कि एक गुरु की मेहनत दिखती है उनके पीछे।
yes yes yes. Thanks a lot, thanks a lot.
ji.
अ, अभिषेक, अब और भी बताइए कुछ हमें कि किस तरीके से आपने यहाँ पे ऐसे ग्रो किया, किस तरीके से आप आगे आए और इतना कुछ किया आपने और अचीवमेंट इतने लेके आए हैं, और देखें आपके स्टूडेंट आपके जैसे ही हैं, तो कुछ इनके बारे में भी बताइए हमें।
यस, डांस जर्नी की मैं बात करूँ तो डांस जर्नी में ऐसा है मैम कि स्टार्टिंग में मैंने बोला कि फोर्टीन फिफ्टीन में जब मैंने स्टार्टिंग किया था, uh, तो फोर्टीन फिफ्टीन में जब मैंने स्टार्टिंग किया था तो तब ऐसा नहीं था कि मुझे डांसर बनना है, बस एज एन एक्टिविटी के तौर पे मैंने स्टार्ट किया था कि मैं एक्टिविटी करूँगा, साथ में पढ़ाई भी चल रही थी।
हम्म।
सो धीरे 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 ऐसा हुआ कि डांस और पढ़ाई, पहले डांस डाउन था, पढ़ाई की प्रायोरिटी ज़्यादा थी।
हम्म।
फिर जैसे जैसे इंटरेस्ट बढ़ता गया, जैसे जैसे मैं डांस करता गया, वैसे वैसे इंटरेस्ट बढ़ता गया, बढ़ता गया, बढ़ता गया।
ज़्यादा थी। हम्म।
एंड then fifteen से uh, मैं डांस जर्नी में स्पेशली मैं thanks कहना चाहता हूँ मेरे जो गुरु है, जहाँ से मैं सीखा हूँ, मैं D virus dance academy, Dharmesh sir की डांस एकेडमी से सीखा हूँ।
हम्म। okay. ओके।
मैं उनकी डांस एकेडमी का स्टूडेंट हूँ। और मेरे जो गुरु है वो Tarang sir, Rexy sir, Rakesh Vasava sir, Tarang Dalwadi sir and Hitesh Vegada sir है, जो डी वायरस की नींव है।
ओके। ये है।
सो, मैं वहाँ से सीखा हूँ, तो फिर वहाँ पे मैं सीखने के लिए गया एंड तीन साल, साढ़े तीन साल तक वहाँ पे मैंने डांस सीखा।
सीखा।
एंड then फिर वहाँ से मुझे ब्रेक मिला एज ए कोरियोग्राफर के तौर पे।
ओके।
सो, पहले मुझे आइडिया नहीं था क्योंकि आप, मेरा कोई बैकग्राउंड नहीं है डांस को लेके, कोई भी बैकग्राउंड नहीं है।
हम्म, हम्म।
So I am the first dancer in my family.
Okay.
And अगर मैं गलत नहीं हूँ तो मैं ऐसा भी बोल सकता हूँ कि I am the first dancer in my taluka, I am belong from Saurashtra.
अच्छा।
So यहाँ पे मैं पढ़ाई करने के लिए आया था।
हम्म।
एंड then फिर पूरा बैकग्राउंड से हटके, पढ़ाई पढ़ाई का माहौल वहाँ से हटके अगर डांस एज ए डांसर आप बनते हो, डांस को एज ए करियर परस्यू करते हो, so it's very tough.
हम्म। करते हो।
And then फिर डांस तो चलो डांस तो सीख लिया, एंड then फिर अभी बात आती है कि भाई कॉलेज करते हैं हम, अभी कॉलेज के बाद तो इनकम करनी है, तो ये बहुत बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी आती है।
हम्म। इनकम करनी है। हम्म, हम्म।
सो uh, फिर पॉइंट ये आया कि डांस सीख लिया तो अब आगे कैसे बढ़े, इनकम कैसे करें।
हम्म।
तो उनका भी सपोर्ट रहा है डी वायरस टीम का, जो पहले मैं ऐसे ही पार्ट टाइम कोई भी नॉन प्रोफेशनल वर्क कर लेते हैं इनकम करने के लिए, टेम्परेरी, आपको पता ही है कि कॉलेज में आते हैं तो टेम्परेरी इनकम के लिए या फिर हाँ कैसे भी फैमिली के ऊपर बर्डन ना ज़्यादा आए तो हम वो पर्पज़ से कुछ ना कुछ इनकम करते रहते हैं।
हम्म। इनकम करने के ज़्यादा है। जी, हाँ।
फिर मेरे सर ने मुझे, हितेश सर ने मुझे स्पेशली मुझे बोला कि भाई तू क्या करता है, मैंने बोला ये ये करता हूँ। तो बोला कि नहीं तू ये क्यों कर रहा है, कोरियोग्राफर के तौर पे काम कर। मैंने बोला मुझे कोरियोग्राफी नहीं आती है।
ओके।
एंड then फिर उन्होंने एक स्कूल के एनुअल शो के लिए मुझे इनवाइट किया, उन्होंने बोला कि तू आ एंड then सिखा, और वहाँ से फिर एक मुझे नया पाथ मिला एज ए कोरियोग्राफर के तौर पे काम करना, एज ए डांस टीचर के तौर पे काम करना।
हम्म, हम्म।
वहाँ से फिर आप देख ही सकते हो यस।
कि अभी अभिषेक कहाँ पे है। <laughs> ओके। अच्छा, जिस तरीके से मैं अ, बोलना चाहूँगी कि जो बच्चे हैं आपके, जिस तरीके से आप ट्रेन करते हो, उनके पीछे इतना टाइम निकालते हो, मेहनत करते हैं, पेरेंट्स भी आपसे बहुत हैप्पी हैं, आपके पेरेंट्स ने बहुत अच्छे रिव्यू दिए थे आपके। और अ, हम वही पूछना चाहेंगे, बच्चों की जो पेरेंट्स होते हैं क्या एक्सपेक्टेशन रखते हैं आपसे, वो लोग क्या चाहते हैं कि अभिषेक सर हमारे बच्चों को क्या करें आगे, किस तरीके से आगे लेके जाए?
यस, पेरेंट्स तो ऑफकोर्स एक्सपेक्टेशंस रखते हैं, वो हमेशा चाहते हैं कि उनके बच्चे जिनके पास जाए वो वेल ट्रेंड हो, वेल ट्रेंड हो फर्स्ट थिंग, वो सेफ हो एंड uh, उनका जो एनवायरनमेंट जो बनता है, बच्चे अभी ऐसा है कि जैसा एनवायरनमेंट बनेगा उस हिसाब से वो ग्रो करेंगे।
ट्रेन हो। हम्म। हम्म।
सो वो हर तरह से चेक करके वो आपको भेजते हैं कि उनके जो बच्चे वो सेफ भी होने चाहिए, ग्रो भी करने चाहिए, उनका डे बाय डे इम्प्रूवमेंट भी आना चाहिए।
ग्रो भी करना चाहिए।
एंड then वो फिर कहीं ना कहीं थोड़े टाइम आपके साथ जुड़ते हैं, तो धीरे धीरे वो आपका काम देख के और बच्चों का इम्प्रूवमेंट देख के वो ट्रस्ट भी करते हैं आप पे।
जुड़ते हैं, हाँ। ओके।
और बस वही है कि वो जो एक्सपेक्टेशन रखते हैं वो कहीं ना कहीं हमारे काम पे दिख जाती है।
दिख जाती है, हाँ।
एंड फिर वो फिर वो मुझे बोल के मुझे दिखाने की ज़रूरत नहीं रहती, वो मेरा काम देख के ही फिर देख लेते हैं।
जी। आप उनके बच्चों के पीछे हंड्रेड परसेंट मेहनत करोगे तो parents को भी पता है कि सर मेहनत कर ही रहे हैं तो हमें कुछ बोलने की ज़रूरत नहीं है।
Yes
जी।
यस, एग्जैक्टली एग्जैक्टली.
और अ, मैं एक और क्वेश्चन पूछूंगी कि जिस तरीके से ये कॉम्पिटिशन्स होते हैं, वहाँ पे आप ही बच्चों को लेके जाते हैं, आपके साथी होते हैं, कितने कॉम्पिटिशन्स विन हुए हैं आप अब तक?
कॉम्पिटिशन्स मैं as a personal dancer and choreographer अभी मैं बताऊँ तो मुझे याद नहीं कि कितने कंपटीशन जीते हैं, पर जितने जीते उनसे ज़्यादा मैं हारा हूँ।
हम्म हम्म। ओके।
<laughs> मैं मैं जो सीखा हूँ वो मेरे फेल फेलियर की वजह से सीखा हूँ।
<laughs> ओके।
एंड एक चीज़ मुझे बहुत जल्दी समझ में आ गई कि मैं डांस मेरी खुशी के लिए करता हूँ।
ओके।
वो मुझे फर्स्ट प्राइज़ मिले, सेकंड मिले, थर्ड मिले, उससे ज़्यादा बेटर है कि मैं कहीं पे जाता हूँ तो बस वो स्टेज पे जब मैं परफॉर्म करूँ, वो परफॉर्मेंस मेरे लिए वहाँ पे मैं मतलब वो हर एक मोमेंट में जीना चाहता हूँ।
जी।
मेरे मेरा पर्पस थोड़ा अलग है कि मैं स्टेज पे जाता हूँ, ऐसा नहीं कि मेरा फर्स्ट नंबर आया, सेकंड इसका ये आया, ये वो आया, नहीं, वो मेरा पर्पस नहीं रहता। मेरा सबसे पहले पर्पस रहता है कि मैं जब मैं कोरियोग्राफी करता हूँ, मैं जो डांस करता हूँ, मैं क्लास के अंदर होता हूँ या घर पे होता हूँ, वो जो मुझे म्यूज़िक के साथ अटैचमेंट होती है वो पाँच पाँच हज़ार पब्लिक के सामने भी मुझे वो फील आना चाहिए।
फील आना चाहिए, जी। तो एज अ कोरियोग्राफर और एज अ पर्सन आपका ये मानना है।
सो
जी, ओके।
यस यस यस, मैं अपनी खुशी के लिए डांस करता हूँ।
खुशी के लिए डांस करते हैं।
यस, आपने जो विनर की बात बोली तो वैसे कंपटीशन सबसे पहला ब्रेक मुझे मिला था मेरे ही कॉलेज में।
हाँ। ओके।
सो, दो तीन ही कंपटीशन जो मैं मुझे अभी याद है। सो एम एस में मैं पढ़ता मैं पढ़ता था, बी एस सी कर रहा था।
हम्म। हम्म हम्म।
सो, वहाँ पे uh, ऐसे यूथ फेस्ट होता है, सो, वहाँ पे मैंने पहले ही डांस कोरियोग्राफी मैंने की थी और वहाँ पे परफॉर्मेंस किया था।
हम्म।
और वो एक जब आप स्टार्ट करते हो एंड then आपको पहला ब्रेक जो मिलना चाहिए ना, वो एक मोटिवेशन मिलता है, तो वो वहाँ से मिला।
मोटिवेशन हम्म।
मैंने जैसे परफॉर्म किया अभी भी मुझे याद है और वो हमेशा याद रहेगा कि वो जो पब्लिक चीयर्स कर रही थी एंड मेरा परफॉर्मेंस से बहुत खुश थे वो लोग।
हम्म।
तो वहाँ से मेरा स्टार्ट हुआ, वहाँ पे मैं विन हुआ। फिर एम एस यू का पूरा बहुत बड़ा एक फंक्शन होता है, सो वहाँ पे मैंने ट्राई किया, वहाँ पे मैं विन नहीं हुआ। उसके बाद सबसे बड़ा ब्रेक मेरी लाइफ में अभी तक कहा जाए तो वो ये है कि कोविड के टाइम पे हॉटस्टार पे एक शो आया था, ऑनलाइन शो आया था, होम डांसर करके।
हम्म। ओके। ओके। हम्म।
सो, उनकी सीज़न वन में एपिसोड नाइन का मैं फर्स्ट विनर रहा था, जो ऑल ओवर इंडिया में होता था, जिनके होस्ट जैकलिन फर्नांडिस थे और उनके जजेस थे सुशांत सर है जो रेमो सर की टीम में है, देन चांदनी है जो बड़े बड़े डांसर्स है।
वाह। इंडिया में होता था, हाँ। हाँ। ओके। अच्छा। डांसर्स होते हैं, हाँ।
हाँ, और तो वहाँ पे एपिसोड नाइन का मैं फर्स्ट विनर रहा था, जो वीडियो के ज़रिए आपका सिलेक्शन होना चाहिए एंड देन पूरे इंडिया से वोटिंग होती है।
ओके। हम्म हम्म।
सो वहाँ पे मैं फर्स्ट प्राइज़ लेके आया था।
हम्म हम्म। ओके।
उसके बाद सेकंड बोले तो मैं जूनागढ़ डिस्ट्रिक्ट से बिलोंग करता हूँ, तो वहाँ पे भी एक कैंपेन होता है जो हर एक फील्ड के एक आर्ट फील्ड जो होते हैं, सिंगिंग हुआ, ड्रामा हुआ, डांस हुआ, हर एक फील्ड के एक एक आर्टिस्ट को प्रेजेंट करना होता है।
हम्म। ड्रामा हुआ। हम्म।
सो मुझे ये बहुत प्राउड फील होता है उस बात में, पूरे जूनागढ़ डिस्ट्रिक्ट में as a dancer, as a dance performer के तौर पे मुझे एक सिलेक्ट किया गया था और वहाँ पे पूरे कैंपेन में दस से बारह आर्टिस्ट थे जिसमें मैं थर्ड पोजीशन पे आया था।
ओके।
सो, ये बीच अचीवमेंट रहा एज ए डांसर के तौर पे।
अच्छा, बिग अचीवमेंट रहा आपके लिए। हाँ, ओके। बहुत अच्छी बात है कि इतने अचीवमेंट लाए हैं आप, मेहनत तो है, आप इतनी मेहनत करते हैं। जैसे कि अ, ये आपने बताया कि पढ़ाई करने आप आए थे, फिर यहाँ से आर्टिस्ट हो गए। वैसे वडोदरा कला नगरी है ही, तो कलाकारों को पहचान ही लेती है और कलाकार हमारे सामने आ ही जाते हैं।
Yes yes exactly yes yes Vadodara Vadodara city I मैं बहुत थैंकफुल हूँ और मुझे बहुत अच्छा लगता है कि यहाँ पे हर एक चीज़ का प्लेटफॉर्म मिलता है, हर एक चीज़ का।
हम्म। प्लेटफॉर्म मिलता है जी।
फिर आप it's not about to dance and music, आप स्पोर्ट्स में हो, आप ड्रामा में हो, आप कोई भी फील्ड में हो, आप यहाँ पे प्लेटफॉर्म मिलता है। प्लेटफॉर्म भी नहीं मिलता, पब्लिक सपोर्ट भी करती है।
सपोर्ट भी करती है।
आ, आपको कॉम्पिटिशन्स में जाना है, आपको कुछ आगे बढ़ना है, कुछ करना है, तो यहाँ से वे मिलता है।
हम्म। हम्म।
So I just love Vadodara.
वे मिलता है जी।
और डांस की कर्मभूमि बोलते हैं तो वो कर्मभूमि यही है मेरी, <laughs> क्योंकि डांस का स्टार्टिंग यहाँ से हुआ।
यही है जी, क्योंकि बहुत सारे उभरते सितारे निकल भी रहे हैं और निकल के आके बाहर भी आ चुके हैं। जी ji.
Yes yes yes, of course of course.
और जिस तरीके से आपने बताया कि पढ़ाई आपने फिर छोड़ी या अभी पढ़ाई आपकी चल रही है या कुछ?
नहीं, मैंने पढ़ाई कंप्लीट कर ली, पर एक टाइम आया कि क्या करें, डायलेमा होता है ना कि अभी क्या क्या करें, कहाँ पे आगे बढ़े।
ओके। हम्म। क्या करें? हम्म। हम्म।
मैंने फिर बीएससी का फर्स्ट ईयर था, उसके बाद मैंने स्टार्ट किया।
हम्म।
So second year and third year, अभी मुझे पता था कि थर्ड ईयर आने आने तक मुझे इनकम करनी पड़ेगी, because parents also expect from us कि हम भी कुछ इनकम करके उनको दो, हम भी उनको इनकम करके दे या फैमिली को सपोर्ट करें।
हम्म। हम्म हम्म।
सो मुझे पता था कि मुझे इनकम करनी है।
सपोर्ट करें। ओके।
फिर मुझे मैंने बहुत दोस्तों से मैंने जाना, बहुत से वीडियोस देखे, बुक्स पढ़े, खुद के साथ टाइम स्पेंड किया एंड देन फिर एक रियलाइज़ किया कि भाई मैं कैसे लाइफ जीना चाहता हूँ, मैं आगे कैसे मैं बढ़ना चाहता हूँ।
हम्म।
सो मैं क्या मैं बीएससी के तौर पे मैं जॉब करके या टीचिंग फील्ड में जाके या ऐसे करके मैं आगे बढ़ सकता हूँ या फिर डांस करके। सो, फिर मैं आया एक डिसीजन पे कि नहीं, मैं एज ए डांसर के तौर पे मैं ग्रो करूँगा। फिर मुझे चाहे जितनी भी प्रॉब्लम्स आए या रास्ते में जो कोई भी कठिनाई आए, I will handle it.
ओके।
हाँ, मुझे एक चीज़ थी कि मुझे मेहनत से कोई प्रॉब्लम नहीं थी, पर हाँ एक चीज़ था कि हाँ डांस में फील्ड नया था, तो how to grow, how to improve, हम कैसे आगे बढ़े, I don't know about.
हम्म, हम्म। आगे बढ़े, Okay.
बस मुझे एक ही भरोसा था कि बस मुझे मेहनत करनी है, मुझे डांस करना है। एंड Then फिर end of the year, end of the third year I decided to choose as a career as a dancer, and then फिर मैं आगे बढ़ गया।
हम्म। आगे बढ़ते रहे जी, और भी आप आगे बढ़ेंगे और बहुत ही नाम रोशन करेंगे आपका, हम भी wish करते हैं आपको।
Yes yes, thanks a lot, thanks a lot ma'am, thank you so much ma'am.
और जैसे कि अभिषेक, हमने सारी बातें जान ली, आपके जो भी वीडियोस फोटो हमारे दर्शक देख ही रहे हैं, अप्रिशिएट भी कर रहे हैं आपको। तो अभिषेक, अभी मैं ये पूछना चाहूँगी कि लास्ट यही होता है कि आपके जैसे बहुत सारे यंगस्टर बॉय होते हैं, जो लोग हैं आपको देख रहे हैं, उनको कोई एक मैसेज देना चाहेंगे आप?
यंगस्टर यंगस्टर अगर एज ए डांसर के तौर पे मैं आपको बताऊँ कि आप मैच्योर हो गए हो और आप जानते हो कि डांस कैसे होता है, क्या करना है, क्या नहीं करना है, आपने मैच्योरली एक फील्ड चूज़ कर लिया है। सो बस believe in yourself first thing. मेहनत के अलावा और कोई ऑप्शन नहीं है, मेहनत करनी बहुत ज़रूरी है मैम। कभी कभार हम शॉर्टकट्स ढूंढते हैं कि ये कर लेंगे वो कर लेंगे।
हम्म।
अभी खास करके जब सोशल मीडिया का टाइम आया है तो बस जल्दी से शॉर्ट्स या रील बना के वायरल कर देना है, ट्रेंडिंग सॉन्ग पे आके वायरल कर देना है।
टाइम आया है। <laughs> हाँ, वायरल कर देना है।
It's not the destination at all. जितने आपने पढ़ाई है, आपने सुना है कि जितने कम टाइम में वो रील वायरल होती है, उतना ही कम टाइम <laughs> हमारे करियर का होता है। सो, नहीं, मेहनत करते रहो, believe in yourself and be present yourself. जैसे कि धर्मेश सर है तो उन्होंने अपनी सेल्फ प्रेजेंट की है, जैसे प्रिंस गुप्ता सर है उन्होंने अपनी सेल्फ प्रेजेंट की है, वैसे ही आप खुद की एक सेल्फ प्रेजेंट करो।
हम्म। उन्होंने अपनी प्रेजेंट किया। हम्म।
किसी को इम्प्रेस करने के लिए, अच्छा दिखाने के लिए या कुछ हासिल करने के लिए नहीं, बट आप खुद को प्रेजेंट करने के लिए आप आगे बढ़ो और मेहनत करते रहो, वो सक्सेस तो मिलेगी मिलेगी।
जी। सक्सेस तो मिलेगी जिस तरीके से।
यहाँ से आपको ऑनेस्ट रहना बहुत ज़रूरी है।
हम्म।
अगर यहाँ से अगर ऑनेस्ट नहीं रहे,
<laughs> तो सक्सेस नहीं मिलेगी।
ऑफकोर्स मतलब मिलेगी तो टेम्पररी या फिर ऊपर नीचे होता रहेगा।
<laughs>
I believe in karma more than God, और मेरे लिए गॉड वही है।
hmm. okay. हाँ।
I believe in karma.
ji.
So अगर मैं रात में सोता हूँ तो मुझे एक सेटिस्फेक्शन के साथ मुझे सोना है कि मैंने आज जो किया वो सही किया,
जी।
या फिर मैंने जो जितना करना चाहिए, जितना कर सकता हूँ, जितनी मेहनत कर सकता हूँ, या क्लास में मुझे जितना आउटपुट देना चाहिए वो मैंने दिया, एंड वो सेटिस्फेक्शन के साथ एवरीडे सोना है।
हम्म। जी।
मेहनत हो या खुद पे मेहनत हो या दूसरों पे मेहनत हो, सो मेहनत is the only key.
जी, आपकी मेहनत दिख ही रही है और जिस तरीके से आप ग्रो कर रहे हैं वैसे आगे भी आप बहुत ही ग्रो करते रहें। और लास्ट यही क्वेश्चन रहेगा आपसे कि स्पार्क talent show में आके आपको कैसा लगा और ये प्लेटफॉर्म जो स्पार्क टुडे ने आपको दिया है वो आपको कैसा लगा?
Yes, thank you so much. पहले तो कि आपने ये क्वेश्चन पूछा, अगर नहीं भी पूछा होता फिर भी मैं आपको बताता कि काफ़ी टाइम के बाद बहुत अच्छा प्लेटफॉर्म मिला।
जी।
आपने हम हमारी मुलाकात, वैसे तो हम अननोन ही है, पर हमारी पहली मुलाकात थोड़े टाइम पहले ही हुई जब न, आपने स्पार्क टुडे न्यूज़ चैनल ने नाचो गाओ सीज़न वन किया।
ना वन किया था।
And many many congratulations to all of you कि बहुत पहली सीज़न बहुत सक्सेसफुल रही आपकी और बहुत अच्छा रिस्पॉन्स मिला।
जी।
डांसर एंड सिंगर को एक प्लेटफॉर्म पे लेके आए और बहुत वेरी वेल ऑर्गेनाइज था, और पहला ऐसा शो जो गुजरात में हो जिसको प्लेटफॉर्म तो मिलता है, साथ में it's not only about to stage, stage नहीं मिलता, उसके साथ आप यूट्यूब पे, Facebook पे, Instagram पे और टीवी पे भी आप दिखा रहे हो, वो बहुत बड़ी बात है।
जी। जी।
As a choreographer, as a dance teacher और एज ए पेरेंट के तौर पे देखा जाए, अगर उसका बच्चा टीवी पे दिख रहा है तो वो बहुत बड़ी बात है और ये बहुत मोटिवेट करता है।
दिख रहा है। जी।
अगर आप दो तीन साल से डांस कर रहे हो, उस पर उसके बाद अगर ये ब्रेक मिलता है तो आप बहुत ज़्यादा मेहनत करते हो, बहुत आगे जाते हो, आपके पेरेंट्स भी आपको सपोर्ट करते हैं।
मिलता है। जी। हम्म हम्म।
So I thanks a lot Spark Today news channel कि आपने इतना अच्छा शो लेके आए, उसकी वजह से हमें प्लेटफॉर्म मिला, मेरे स्टूडेंट्स को प्लेटफॉर्म मिला, उनको मोटिवेशन मिला।
जी। जी।
फर्स्ट थिंग, उसमें जजेस जो आए थे वो भी इंटरनेशनल थे और I would like to thanks to Rupesh sir and Vijaya ma'am also कि इतने वर्सेटाइल एंड एक्सपीरियंस जज भी मिले हमें, वो बहुत अच्छी बात है।
जी। जी, मिले हमें। हमारा मोटो ही यही था कि जो बच्चे टीवी पे नहीं आ पा रहे हैं या उनको कोई प्लेटफॉर्म नहीं मिल रहा है, उनको स्पार्क टुडे न्यूज़ ने एक प्लेटफॉर्म दिया।
Yes yes yes.
तो इसी के साथ ये एपिसोड यहाँ समाप्त करते हैं। आगे भी हम आपके लिए ऐसे यूनिक टैलेंट लेके आते रहेंगे। तब तक स्टे ट्यून विद स्पार्क।